इंडिया जैसी populated country में बहुत ही कम ऐसी जगाएं जहां कम लोग रहते हूं और उनी कुछ remotest places में से एक है स्पीती वैली ये cold desert वैली दिल्ली से 10 गुना जादा एरिया में है और population दिल्ली की population से 0.1% से भी कम जब इतनी remote location है तो फिर मैंने सोचा ग्रुप को ले जाकर भीडियो करनी जहलते हैं सौलो मॉर्निंग में मनाली से काजा की बस पकड़कर शाम तक आप होते हैं स्पीती में और अगर आपने ये bus journey करी तो ये आपकी अब तक की सबसे scenic bus journey होने वाली है Bus drop करती है काजा में जो की स्पीती का headquarters है और यहां का सबसे बड़ा town भी स्पीती में locally भोली जाती है भोती language जो की एक तरह की Tibetan language है और यहां नमस्ते या hello नहीं बोला जाता है जो बोला जाता है वो आपको ये बच्चे बताएंगे स्पीती के बारे में थोड़ा और जानने मैं पहुचा यहां की सबसे बड़ी monastery की monastery करने में दोलोग में भीती के बारे जादिए करने में नहीं पहुचा टेहां की भीती जोड़ा आजाद्टी जादे तर जादे जितने भी 90% मनस्ट्री आपको बीडबार इलागे से दूर मिलेंगे, काउं से दूर, शेहर से दूर, जो भी स्टेडिस करते हैं, मंंक्स और जो भी प्रैक्टिस करते हैं, उनको आइडिया होता है कि केसा एट प्रमोस्पिर चाहिए होता है, तो उसके एकोडिंग वह इस त इसमें नहीं होता है, वो रूसका मेडिटेशन जो है, वो सकस्पूल रहता है, की मोनेस्ट्री अराउंड 13,000 फीट की हाइट पर लोकेटिड है, और यह सच में अपने आप में एक टाउन है, इसमें स्कूल्स हैं, टैंबल्स हैं, प्रेयर होल्स, होस्टल्स, बड़े- और भी बहुत कुछ, मोनेस्ट्री में बच्चे से लेकर बड़े, आपको हर एज के मंक्स मिलेंगे, और मोनेस्ट्री को एक्सपीरियंस करने का सबसे अच्छा तरीका है, यहां की लंच प्रेयर में शामिलोना, दिन में 12 बजे के अराउंड सभी मंक्स प्रेयर होल में कट होकर लंच करते हैं, और अगर आप भी यहां बैटे, तो आपको भी बटटी सब की जाएगी, जो कि सच में बहुत टेस्टी होती है, और लंच से पहले की जाती है प्रेयर और चैंटिंग, लंच के बाद सभी मंक्स बच्चे अपने प्लेट्स और बाउल्स को खुद दोते हैं, और इन में से कुछ बच्चे तो सिर्फ पात साल की एज के होते हैं, लंच बनता है इस किचन में, इन बड़े-बड़े बर्तनों में जहां किल्लोज अफ दाल और राइस सिर्फ एक टाइम के खाने के लिए बनाया जाते हैं, यह कुकर्स इतने हैवी होते हैं कि इन्हें एक आदमी उठानी सकता, दो लोग मिलकर एक कुकर को स्टॉफ पर रखते हैं, और फिर किचन से खाना सर्फ किया जाता है, बड़े-बड़े बकेट्स में बर कर प्रेयर होन में, सत्तू, यहां के जों बोलते हैं बाली, उसको रोस करके फिर चक्य में पीश के बनता है, और सत्तू, यहां का सुपरफूड है, यह आपको हर जगह दिखेगा, यहां के प्रेयर के लिए बने खाने में, प्रेयर के लिए बने होली स्ट्रक्चर्स में, मतलब हर जगह है, इवनिंग के टाइम सभी मंग्स बच्चे चले जाते हैं खेलने के लिए, और यह कुछ भी हो सकता है, क्रिकेट, फुटबॉल, मतलब कुछ भी है, कर दो दो, और दो दो, पुटबॉल, मतलब का लिए, और जो, थाओपने जाते हैं, इंए जाते हैं, झालबॉल, मतलबॉल, का बने हमे लिए झाल्य हैं, प्रेयर के लिए खेलिते हैं, आपको एडमेशन कराने की ज़रूएथ है। आपकी सब जो जो चीज़ें जितने भी जिसे फूड़ खानने से लेकर कपड़ों का रूम का और जैसे मनी पॉकेट मनी इन सब का मोनेश्य क्या लगता है। हर फैमिली से जैसे परिवार का दूसरा लड़का हो तो वो इधर बिख्शू बने के लिया था। दो होगा तो एक इधर गाते हैं। तो ममे पापा की याद नी याती है। याद आते हैं। अजिए को जहां लग कभी चला जाते हैं। कर हम लोग भी जाने हैं। याद फिर मंदी को हम दुआ जाते हैं। घूमने चले जाते हैं अपने गाओं। इसका गाओं तुबर इसका गाओं तुबर। दोनों गाओं की बड़ है। अच्छा अच्छा। और वहीं दूसरी तरफ एडल्ट मंक्स करते हैं अपनी मेडिटेशन की प्रैक्टिस। वो भी इन स्पेशली मेडिटेशन के लिए बने केव्स और गुफाओं में। विजुटेशन की वैस्त करते हैं प्रिंटेशन काना alpha में हुआ अच्छा-मॉल्ट वहांबर आपने सेप्रेट केप देगा आपकेवा अलाग अलाग से अगर कोई सेप्रेट काना चाहता है मेडिटेशन तो वहां कर सकता है और वह स्पेशल जो विंडो है उसके अलाव पूरा धार्क है तो आपको फोकस करने का एक चीज मिलता है तो आप उस पर वेल फोकस रहते हैं क्योंकि उसके अलाव आपको देखने को कुछ है नहीं वो रोशनी आपको फुल फोकस्ट महिसूस कराता है और आप पुरा वेल बैलन्स रहते हैं जब भी आप मेडिटेशन करते हैं तो वो आपको एक स्टैबिलिटी देता है किस तरह से स्टैबल रहना है अपने अपने मेडिटेशन के बारे में सुना हुआ है सिंगल-pointed meditation, analytical meditation तो main base, single-pointed meditation जब बुदिशन में जदेखरा जदेखरा बुदा के स्टैच उपोकस करते है स्टैच उपे एक चीज़ पर फोकस करना है single-pointed meditation, एक चीज़ पर फोकस आपका रहें मेडिटेशन के बारे में काफी बाते पता चली बट सवाल तो यह है कि मेडिटेशन इतना जरूरी क्यों है अभी तक हम जो है हमारा फिसिकल का ही वो कर रहे है अब हर रोज अपने शरीर को खाना केलाते हूं सुबह, दिन को रात को और कभी जैसे कॉफी, फिर ड्राइफूर्स ये सब ठीलाते हैं लास्टाइम कब आप आप ने जब माइन है उसको खाना के लाइए उसको कभ और का यह मत करो यह मत करो यह करना ऩह चाहिए, कभ का कभी कहते हैं, जो आता है उसके पीसे बाग के चले, जो यह कराता है उसके पीसे बाग दे, तो हम इसके कंट्रोल में भी, तो हमें जो है, इसको अपने कंट्रोल में करें, माइंग को अपने कंट्रोल में करें, जब यह कंट्रोल होगा, तो पुरा फिजिकल आपके कंट्रोल अपने घर से दूर रहना और वो भी इतनी सिंपल लाइफ से जुड़कर मुश्किल तो बहुत होता है मंग्स के लिए पर वो जब चाहे तब मोनेस्ट्री को छोड़ कर जा सकते हैं अगर काउन करें तो तकरीबन सेवन्टी एटी मंग्स छोड़ चुकी है और अभी हाली में दो तीन उने चोड़ा है बच्पन से इस मोनेस्ट्री में बले बड़े और यहां पर जो कुछ अभी जो कुछ आपको बता रहा हूं जो कुछ जाना है अभी जिस काबिल हूं वह और उरहा हूं माबाप है वहा हमे यार्व साल शमाले है हम अपर जिनदगी का पूरा बहीं सप्राइस स्ब्सक्रा अभी तकक अब यहां से आगे पूरा जिंदगी बद एम भर्या हूं साथ देने वाली है और यह हमीं किसी भीज़ नहीं नकारेंग कैर हम भिनकरे तो चु तो अगर अगर आप यहां जिन्दी कर दें तो तो कभी नगभी किसी हालाद में आप मौनेस्टर कर्ज चुगा कि जाएंगे आपको मौनेस्टरी का कर्ज है इस वचे से कोई आपको नहीं हो सकता है यह आपको समझ रहा है अगर वह समझ नहीं होगा तो फिर प्रूड़ को यह सब नहीं रहता है तो अभी जो कुछ भी दिया है मौनेस्टरी में दिया तो कुछ यहां से कुछ कर के जाएंगे इसके लिए इस तरह का हमारा अटिटीट इस तरह से रहता है टेंजिन लामा से बात करके बहुत कुछ नई बाते पता चली की मोनेस्ट्री के बारे में, मंक्स के बारे में और शायद जिन्दिकी के बारे में यही तो बात है ट्रेवलिंग की यह आपको नए एक्सपिरियंस कराती है नए लोगों से मिलाती है हर बार हर जगह आप कुछ नया सीख के जाते है और स्पीति की ऐसी अभी और भी जगह है और भी स्टोरीज हैं जो आप सब के साथ शेयर करनी है तो फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में की यह आप के मिलते हैं जो में आप सब्दक्ते हैं